जनाधिकार पार्टी के सुप्रीमो व पूर्व सांसद Pappu Yadav फिलहाल 32 साल पुराने एक मामले में जेल हैं, लेकिन Pappu Yadav की गिरफ्तारी तब हुई जब उन्होंने हाल ही में छपरा के बीजेपी सांसद Rajiv Pratap Rudy के कारनामे को उजागर किया था। दरअसल जाप सुप्रीमो Pappu Yadav ने छपरा के बीजेपी सांसद Rajiv Pratap Rudy के कार्यालय में रेड किया और लगभग 40 एंबुलेंस की बरामदगी की तस्वीरें दुनिया भर को दिखाई। इसके बाद सियासी माहौल गरमाया हुआ है। Pappu Yadav के समर्थन में तेजस्वी यादव सहित विपक्ष की सभी पार्टियां उतर गई। लगातार नीतीश सरकार सवालों से घिरी और साथ ही बीजेपी सांसद Rajiv Pratap Rudy निशाने पर हैं। Pappu Yadav एक के बाद एक खुलासे करते जा रहे हैं। तब भी Pappu Yadav ने खुलासा किया था जब Rajiv Pratap Rudy ने ये सफाई दी थी कि उनके एम्बुलेंस का इस्तेमाल कहाँ हो रहा है। जब Rajiv Pratap Rudy ने कहा कि ड्राइवर नहीं है तो Pappu Yadav ने ड्राइवरों की फौज खड़ी कर दी। लेकिन कल Rajiv Pratap Rudy यानी कि छपरा के सांसद ने प्रेस कॉन्फ्रेंस बुलाया और प्रेस कॉन्फ्रेंस के जरिए अपनी बातें रखी। Rajiv Pratap Rudy ने दिखाया किस तरीके से Pappu Yadav के गुनाहों की फाइल है, Pappu Yadav ने कितने आपराधिक वारदातों को अंजाम दिया है, लेकिन रूडी कोई मुद्दे की बात नहीं कर सके और यही वजह है कि एक बार फिर से Pappu Yadav ने घेरा है। एम्बुलेंस मामले पर छिड़ी विवाद के बाद सफाई देने उतरे थे Rajiv Pratap Rudy, लेकिन घेरने लगे Pappu Yadav को। तो Pappu Yadav क्या कह रहे हैं जरा आप वो भी सुनिए। आज Pappu Yadav गुस्से में है Rajiv Pratap Rudy से, नीतीश कुमार से, और ट्वीट कर रहे हैं, रूडी जी कोरोना में जनता के लिए लड़ने के कारण भी मुझ पर तीन मुकदमा हो गया। जमीन पर रहेंगे, जनता के लिए संघर्ष करेंगे। पीएम मोदी, अमित शाह जी ढोंगी, यूपी सीएम से लड़ेंगे तो मुकदमा तो होगा ही ना। हवा हवाई रहेंगे, जनता से दूर रहेंगे तो मुकदमा कैसे होगा, एकदम सफेद पोस्ट दिखेंगे। ये बातें Rajiv Pratap Rudy को Pappu Yadav लिख रहे हैं। आगे Pappu Yadav लिखते हैं, रूडी जी बुस्कौल विद्यार्थी का बस्ता मोट, भ्रष्टाचारी नेता के बहाने में खोट। हमने एम्बुलेंस चोरी का उद्भेदन किया तो ड्राइवर नहीं होने का बहाना। और कह रहे हैं कि गाड़ी का फिटनेस बीमा फेल था, अभी तो शुरुआत हुई है, अभी आपका बहुत काला चिट्ठा निकलने वाला है, घबराए नहीं। जाप सुप्रीमो Pappu Yadav का ट्वीट है। Pappu Yadav फिलहाल 32 साल पुराने मामले में जेल हैं, लेकिन Pappu Yadav की गिरफ्तारी को लेकर सवाल भी उठे कि क्या Rajiv Pratap Rudy के साथ पंगा लेना Pappu Yadav को महंगा पड़ गया। फिलहाल Pappu Yadav डीएमसीएच में भर्ती हैं, लेकिन आज पटना के पारस अस्पताल में एक महिला ने कोरोना संक्रमण से दम तोड़ दिया है। लेकिन सबसे बड़ी बात है कि महिला ने अस्पताल प्रशासन पर एक बड़ी गंभीर आरोप लगाए थे। आरोप था कि अस्पताल के ही तीन से पाँच कर्मियों ने मिलकर पारस के आईसीयू वार्ड में उनके साथ दरिंदगी की। Pappu Yadav ने ट्वीट कर नीतीश कुमार को कहा था, क्योंकि वो महिला कल्याण बिघा यानी सीएम नीतीश कुमार के पैतृक गांव की थी। और आज Pappu Yadav क्या लिखते हैं जरा देखिए। मैंने जो आशंका व्यक्त की थी वही हुआ। सीएम साहब के गांव की उस मां को पारस हॉस्पिटल में मार दिया गया, जिसका नवासी ऑक्सीजन लेवल था, लंग्स भी बहुत कम संक्रमित था, उनको वेंटिलेटर पर चढ़ाना संकेत था। रेप का महापाप छुपाने के लिए उनकी जान ले ली जाएगी। सब पर 302 का मुकदमा हो, सरकार टेक ओवर करे। ये Pappu Yadav का ट्वीट, पहले Rajiv Pratap Rudy पर निशाना, फिर नीतीश कुमार पर हमला। दरअसल नीतीश कुमार अपने गांव के महिला को ही न्याय नहीं दिला सके, क्योंकि जिस महिला के साथ दरिंदगी हुई थी, जो आरोप महिला की ओर से लगाए गए थे अस्पताल प्रशासन पर, वो महिला सीएम नीतीश कुमार के पैतृक गांव कल्याण बीघा की थी। नालंदा के कल्याण विभाग बीघा से 15 मई को पटना के पारस अस्पताल में भर्ती हुई थी, तब ठीक होकर आई थी, लेकिन अब आज उन्होंने दम तोड़ दिया है। तो Pappu Yadav काफ़ी गुस्से में है। Rajiv Pratap Rudy को भी कह रहे हैं कि घबराइए नहीं, आपका आगे काला चिट्ठा निकलने वाला है। नीतीश कुमार को कह रहे हैं कि 302 का मुकदमा अस्पताल प्रशासन पर कीजिए। बहरहाल देखना होगा पारस अस्पताल प्रशासन पर क्या कार्रवाई होती है और Pappu Yadav क्या काला चिट्ठा खोलते हैं Rajiv Pratap Rudy का आगे। आप Today Bihar News के साथ बने रहें। धन्यवाद।